जिन घरों में पितृदोष होता है, अमावस्या के आसपास कलेश ज़रूर होता है। जब पितृदोष बहुत ही अधिक कष्टकारक हो जाता है तो संतान नहीं होती कई बार, कारोबार डूब जाता है। अचानक से घर में कांच का टूट जाना, घर में बिल्लियों का अधिक आना, ये सब पितृदोष के कारण होते हैं।
ਹੂੰ ਹੂੰ
शास्त्रों में कहा गया है कि देवता रूठने से कोई बुराई नहीं होती, पितृ रूठने से सब कुछ बर्बाद हो जाता है।
ਪਿੱਤਰ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਣ ਤੇ ਕਾਫੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
बिल्कुल हो जाता है, पितृ के रूठने से सब कुछ बर्बाद हो जाता है।
ਹੂੰ ਪਿੱਤਰ ਖੁਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਹੂੰ
और पितृ प्रसन्न होते हैं किसी गरीब लोगों की मदद करने से, उन किसी की भोजन की व्यवस्था करा देने से।
ਹੂੰ
हर वंशज का एक कर्तव्य होता है अपने पितरों को मुक्ति प्राप्त करवाए। पुत्रों के निमित्त कौवों को भोजन कराना चाहिए, पशु पक्षियों को कराना चाहिए।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ the city headlines ਔਰ ਮੈਂ ਹਾਂ ਨਵਨੀਤ ਕੌਰ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਇਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ, ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਸਟ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਊਚਰ ਕਿਵੇਂ ਬੈਟਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਨੇ ਇੱਥੇ ਐਸਟ੍ਰੋਲੋਜਰ gaurab tomar ਜੀ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਪੈਸ਼ਲੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਪੁੱਛਾਂਗੀ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਵਾਬ ਜਿਹੜੇ ਦੇਣਗੇ ਉਹ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਦੇਣਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣਗੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਇਦੇ ਦੇ ਲਈ- ਲਈ ਦੇਣਗੇ। ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਦੇਣਗੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਇਦੇ ਲਈ ਦੇਣਗੇ। ਤੇ ਆਓ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ gaurab tomar ਜੀ ਦਾ ਸਾਡੇ ਨਿਊਜ਼ ਚੈਨਲ the city headlines ਤੇ।
नमस्कार।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਗੌਰਵ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਫੇਸ ਰੀਡਿੰਗ, ਰੇਕੀ ਹੀਲਿੰਗ ਔਰ ਐਸਟ੍ਰੋਲੋਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੈਨੀਫਿਟ ਦੇ ਲਈ। ਅਹ ਗੌਰਵ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕੀ ਐਸਟ੍ਰੋਲੋਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਪਾਸਟ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਖਤਮ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਫਿਊਚਰ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਿਡਿਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ?
बिल्कुल कर सकते हैं।
वो कैसे?
बिल्कुल, ये हमारा प्राचीन शास्त्र है जो बेस्ट है।
हम्म
हमारे ऋषि मुनियों ने ये जो शास्त्र बनाया है, एस्ट्रोलॉजी एक विज्ञान है।
जी। जी।
यहाँ पे हम नेचर को पढ़ते हैं, जो हमारी कुदरत है, जो नेचर है, इसमें चारों तरफ जो चीजें आने वाली घटनाओं का संकेत करती हैं, वो हमें एस्ट्रोलॉजी के माध्यम से, एस्ट्रोलॉजी एक भाषा है जिसके माध्यम से हम पढ़ते हैं।
हम्म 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 पढ़ते हैं, हाँ हाँ हाँ।
हम्म।
मेरे साथ एक बड़ा ही अजीब सी चीज होती है, जैसे मैं कई बारी ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪੈਰ ਮੁੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਦੁਖ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸੀੜੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭਾਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੀ ਦਰਸਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ?
देखिए, ये दो कारण होते हैं, पितृदोष की भी वजह से होता है, कई बार बाहर की नेगेटिव ऊर्जा हमारे साथ आ जाती है, उसकी वजह से भी होता है।
ਹੂੰ ਪਿਤਰ ਦੋਸ਼ ਕਹਾ ਆਪਨੇ।
जी।
ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਿਤਰ ਦੋਸ਼?
पितृदोष, पितृदोष हमारे जो एंसेस्टर्स होते हैं, हमारे जो हाँ पूर्वज होते हैं जो हमारे, वो असंतुष्ट रह जाते हैं कई बार, वो हमारे पास आते हैं अपनी संतुष्टि के लिए, अपनी मुक्ति के लिए।
ਪੂਰਵਜ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ।
ਕੀ ਉਹ ਆਪਣਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਨੇ?
बिल्कुल कराते हैं। और जो हमारे पूर्वज होते हैं दो तरीके से होते हैं, एक पॉजिटिव होते हैं, एक निगेटिव होते हैं।
ਹੂੰ।
नकारात्मक हो और सकारात्मक दोनों प्रकार के ऊर्जाओं में कन्वर्ट हो जाते हैं मृत्यु के बाद। जो सकारात्मक होते हैं उनको देवपितृ कहते हैं, वो कई बार हमारी हेल्प भी करते हैं और ज्यादातर हेल्प ही करते हैं।
ਹੂੰ।
शास्त्रों में कहा गया है कि देवता रूठने से कोई बुराई नहीं होती, पितृ रूठने से सब कुछ बर्बाद हो जाता है।
ਦੇਵਤਾ ਰੁੱਠਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬੁਰਾਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਪਿੱਤਰ ਰੁੱਠ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
हाँ,
ਤੇ ਰੁੱਠੇ ਹੋਏ ਪਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ?
रूठे हुए पितरों को मनाने के लिए सबसे जो, जो श्राद्ध कर्म में सबसे अच्छी बात कही गई, श्रद्धा के साथ उनको कुछ हृदय के साथ उनको जो भी अर्पित कर दिया जाए, उनके नाम से गरीबों की सेवा की जाए, दान किया जाए, उससे हमारे पितृ संतुष्ट होते हैं।
ਹੂੰ। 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 ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਿੱਤਰ ਦੋਸ਼ ਦੇ ਕੀ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਥਰੂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਿੱਤਰ ਦੋਸ਼ ਹੈ।
देखिए, पितृ दोष क्या है, सबसे बड़ी बात एक ये है कि हम जब यहाँ से मृत्यु होती है, जब हमारी, हम जब इस संसार से जाते हैं तो हमारे साथ सिर्फ हमारे कर्मों का लेखा जोखा जाता है, हमने क्या पाप किए, क्या पुण्य किए।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਜੀ। ਹੂੰ।
और हम जब भी भटकते हैं जब कहीं ना कहीं हमारे कर्म बिगड़ जाते हैं, तो हम अपने कर्म के माध्यम से अपने पितरों के कर्म को अच्छा करते हैं ताकि उनको मुक्ति प्राप्त करें।
ਹੂੰ।
और हर वंशज का एक कर्तव्य होता है अपने पितरों को मुक्ति प्राप्त करवाए।
ਹੂੰ।
और जो पितृदोष होता है, पितृदोष का सबसे बड़ा जो लक्षण होता है, आप लक्षण की बात कर रहे हैं, लक्षण की बात कर रहे हैं तो सबसे बड़ा लक्षण होता है हमारे पास धन की कमी हो जाना, हाँ, घर में कलेश होना, खा-, खासकर जिन घरों में पितृदोष होता है अमावस्या के आसपास कलेश जरूर होता है।
ਜੀ, ਹਾਂਜੀ, ਹਾਂਜੀ। ਧਨ ਕੀ ਕਮੀ ਹੋਣਾ। ਹਾਂ।
शाम को डिनर के टाइम कलेश हो जाना, अचानक से घर में कांच का टूट जाना, घर में बिल्लियों का अधिक आना, ये सब पितृदोष के कारण होते हैं, लक्षण होते हैं।
ਹੂੰ। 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 ਲੱਛਣ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਹਾਂ, ਹਾਂ, ਹਾਂ।
हाँ, ये लक्षण बोलेंगे, ये लक्षण होते हैं, संकेत हैं कि हाँ आपके ऊपर पितृदोष है, आपके घर में पितृदोष है।
ਇਹ ਹਾਂ, ਸੰਕੇਤ।
जब पितृदोष बहुत ही अधिक, अ, द-, अ, कष्टकारक हो जाता है तो संतान नहीं होती, कई बार कारोबार डूब जाता है।
ਹੂੰ, ਹੂੰ, ਹੂੰ।
हम्म,
ਮਤਲਬ ਪਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ।
बहुत ज्यादा जरूरी है।
ਤੇ ਪਿੱਤਰ ਖੁਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ?
अच्छे कर्म कीजिए आप, पितरों के निमित्त, पितरों के निमित्त दान पुण्य कीजिए।
ਹੂੰ।
और पितृ प्रसन्न होते हैं किसी गरीब लोगों की मदद करने से, उन किसी की भोजन की व्यवस्था करा देने से, पितरों के नाम से पितृ, पितरों के जो हम अच्छा कर्म करते हैं वो, वो कर्म पितरों के निमित्त करते हैं तो पितरों को कर्म प्राप्त होता है, वो मुक्त होते हैं।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹੂੰ, ਹੂੰ। ਹੂੰ, ਹੂੰ, ਹੂੰ। ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਉਪਾਅ ਕੁਝ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੋ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਤੇ ਉਹ ਆਪ ਇਸ ਜੀਵਨ ਕਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੁਖੀ ਰਹਿ ਸਕਣ?
बिल्कुल आपको पितृदोष है तो सबसे पहले अमावस्या के दिन आपको अपने घर की साफ सफाई करनी चाहिए, पितरों के नाम से जो है दान पुण्य करना चाहिए।
ਹੂੰ। जी। ਹੂੰ ਹੂੰ
और सबसे अच्छी बात है कि जैसे कि हमारे सनातन धर्म में, सनातन में जो पीपल का वृक्ष होता है उसको बहुत ही, अ, पवित्र, पवित्र मानते हैं।
ਜੀ ਪੀ ਪੀਪਲ ਦੇ ਪੇੜ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ।
हाँ, अमावस्या के दिन जाकर के उसकी पूजा करनी चाहिए पितरों के निमित्त, और पितरों के निमित्त कौवों को भोजन कराना चाहिए, पशु पक्षियों को कराना चाहिए।
ਹੂੰ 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 ਹੂੰ
पितरों के निमित्त जो हमारे शास्त्रों में अलग-अलग विधान है। और एक खास बात ये है कि आप जिस कम्युनिटी से आते हो, जिस संप्रदाय से आते हो, उस संप्रदाय की परंपराओं के अनुसार अपने पूर्वजों को संतुष्ट करना चाहिए।
ਜੀ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਧਰਮ ਹੈ ਉਸੇ ਧਰਮ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪੂਰਵਜ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ।
हाँ, जैसे आप सिख संप्रदाय से आते हो तो आपको गुरु, गुरुद्वारा साहिब में जाके लंगर कराना चाहिए।
ਜੀ।
ये हाँ, पितृ उसी से संतुष्ट होते हैं, उसी कर्म से संतुष्ट जो कर्म उन्होंने अपने जीवन काल में किया है, बस उनके मन की संतुष्टि होती है वो।
ਠੀਕ ਹੈ। ਕੀ ਹੈ? ਹੂੰ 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 ਪਿੱਤਰ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਣ ਤੇ ਕਾਫੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
बिल्कुल हो जाता है, पितृ के रूठने से सब कुछ बर्बाद हो जाता है,
ਹੂੰ और पितृ के मनाने से?
सब कुछ अच्छा हो जाता है।